नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। UP ANM स्वास्थ्य कार्यकर्ता 2800 ग्रेड पे हाई कोर्ट अपडेट को लेकर के बात करेंगे। 29 सितंबर यानी आज की डेट में आप वीडियो जब भी सुन रहे होंगे तो 29 सितंबर की डेट में जनता दरबार लगा था और कुछ स्वास्थ्य कार्यकर्ता जनता दरबार में मुख्यमंत्री जी से मिलने के लिए गए थे और जो भी जानकारी मिली है उसके अनुसार मुख्यमंत्री जी की तरफ से आश्वासन दिया गया है कि जो भी कोर्ट वाला मैटर है उसमें हम निर्देश देंगे। और ऐसा भी बताया गया कि उसमें मुख्यमंत्री जी की तरफ से निर्देश मिलने के बाद फिर आगे उसमें बात की गई है। और हम लोग अच्छे से जानते हैं कि सरकार ही 2800 ग्रेड पे के खिलाफ आप सभी स्वास्थ्य कार्यकर्ताओं से कोर्ट में लड़ रहे हैं कि 2800 ग्रेड पे वो देना नहीं चाहते हैं। लेकिन ये जो भी प्रयास हुआ है बहुत ही अच्छा प्रयास हुआ है और आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद जो लोग भी जनता दरबार में गए थे। हर स्तर से कोशिश होनी चाहिए, भले ही सरकार हमारे खिलाफ में हो, 2800 ग्रेड पे के खिलाफ में हो, उससे मतलब नहीं, अपना प्रयास करना, उनसे निवेदन करना, जनता दरबार में जाकर के मुख्यमंत्री जी से मिलना या फिर कोर्ट में मजबूती से पैरवी करना, ये सभी कार्य 2800 ग्रेड पे में आप सभी की जीत सुनिश्चित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएंगे। 30 सितंबर को हाई कोर्ट में सुनवाई होनी है। कुछ यहाँ पर देखिए मैटर और भी है। एक मैटर है जिसमें जो कुछ सीटें होल्ड हो गई थी ANM 9212 वाली भर्ती में EWS की सीटें होल्ड हुई थी, तो उसमें थोड़ा सा आप सभी को सुप्रीम कोर्ट अपडेट को लेकर के जानकारी देंगे। और जितने भी इसमें स्वास्थ्य कार्यकर्ता हैं प्रदेश में या फिर जो भी राज्य कर्मी हैं, आप लोग जानते हैं कि इसमें सभी अराजपत्रित राज्यकर्मी हो या फिर शिक्षक हो, जैसे आप लोग राज्यकर्मी में आते हैं, स्वास्थ्य कार्यकर्ता शिक्षक हो गए, तो सभी को जो भी अराजपत्रित में है सभी लोगों को deepawali bonus देने का प्रावधान होता है, जिनकी बिल्कुल न्यू ज्वाइनिंग हो उनको छोड़ करके। और ऐसा हो, होने की शत प्रतिशत संभावना है कि अक्टूबर महीने में दीपावली से पहले पहले अक्टूबर महीने का भी वेतन आप सभी को मिल जाए बोनस के साथ में, और बढ़े हुए डीए के साथ में आपको वेतन मिलेगा सितंबर का और अक्टूबर का, दोनों मंथ का एक साथ। इसके अलावा जो भी आपका अतिरिक्त वेतन डीए बढ़ने की वजह से जुलाई से देखा जाएगा तो वो अतिरिक्त वेतन भी आप सभी को एरियर्स के रूप में मिलने की संभावना रहेगी सभी को। deepawali bonus वाले में कुछ क्राइटेरिया होती है, उसमें केवल न्यू ज्वाइनिंग वालों को छोड़ करके बाकी सभी को मिल जाता है। अक्टूबर फर्स्ट वीक तक आप सभी को बता देंगे कि deepawali bonus लगभग कितना मिलेगा और किन को मिलेगा। बहुत पहले एक लेटर जारी हुआ था महानिदेशक परिवार कल्याण की तरफ से 2017 में, और अभी आप देखेंगे पिछले कुछ साल से और एक साल दो साल से तो काफ़ी ज़्यादा नई नई इतने सारी योजनाएं, डाटा फीडिंग पिछले एक साल की बात कर लें तो इतने ज़्यादा सारे डाटा फीडिंग होने लगे हैं। और अभी देखेंगे सिर्फ अगर इतना काम होता तो ठीक था, लेकिन इसके अलावा भी बहुत सारे काम आप सभी को सौंप दिए जाते हैं। कहीं पर भी अगर एक भी कोई भी अगर केस निकल गया, किसी कोई भी केस सपोज that, फिर वहाँ पर वैक्सीनेशन आदि को लेकर के, सर्वे को लेकर के, फिर वहाँ पे घर घर भ्रमण आदि चीज़ें, मतलब ये तो मैंने एक बताया। इसी तरीके से नई नई योजनाएं आती रहती हैं, कोई नया प्रोग्राम शुरू हो गया उसको लेकर के, फिर आपका जो वैक्सीनेशन है, जो आपका सेशन होता है वो आपको करना ही करना होता है। सेशन करने के बाद फिर ऑनलाइन फीडिंग आप करते रहिए एक दिन दो दिन तक। ये सारी चीज़ें दिखनी चाहिए सरकार को भी, अधिकारियों को भी, कि कितना वर्कलोड है आप सभी के ऊपर। ये पीडीएफ फॉर्म में ग्रुपों में, सभी ग्रुपों में शेयर किया गया है। अगर आपने हो सकता है ना देखा हो, अगर आपने देखा होगा तो पीडीएफ आप देख लीजिएगा। बाकी ये पुराना, पुरानी गाइडलाइंस है, अभी न्यू गाइडलाइंस ऐसी कुछ कोई प्राप्त हुई नहीं है। बस जितने सारे काम जो सौंप दिए जाते हैं, जो निर्देश मिलते हैं सीएमओ को, फिर वही अध्यक्ष जो एमओआईसी होते हैं, फिर वो लोग आप लोगों को निर्देश जारी कर देते हैं कि इतना काम करके आपको देना है। एक बार थोड़ा सा EWS वाले मैटर में जो भी 10 सीटें होल्ड हो गई थी, कुछ उसमें सिस्टर प्रेस की थी, कुछ सिस्टर प्रोविजनल की थी। हालांकि 5 के लिए बोला गया था, लेकिन 10 सीटें होल्ड किया गया था और वो मैटर अभी तक सुप्रीम कोर्ट से फाइनल नहीं हो सका है, यानी कि उन सभी सिस्टर्स की अभी तक ज्वाइनिंग नहीं हो सकी है। बाकी जो उसमें पिटिशनर सिस्टर हैं वो लोग अपना केस लड़ रही हैं, अभी तक उनको भी कोई भी अभी तक रिलीफ नहीं मिल सका है। अगर आप सभी देखेंगे तो इस डायरी नंबर से आप लोग भली भांति परिचित होंगे और आप लोग बहुत ज़्यादा परेशान भी हुए थे बानवे बारह भर्ती में जितने भी स्वास्थ्य कार्यकर्ता हैं कि हमारी ज्वाइनिंग कब होगी, कैसे होगी, कितनी सीटें होल्ड होंगी। तो यहाँ पर देखेंगे तो लास्ट सुनवाई 20 फरवरी, हालांकि 23 फरवरी को भी सुनवाई हुई थी, उस दिन का भी कोर्ट ऑर्डर है, हालांकि उसमें केवल एक मैटर टैग हुआ था, तो सुनवाई 20 फरवरी को ही हुई थी। उसके बाद मैटर वहीं पर एडजर्न हो गया था, यानी कि नेक्स्ट डेट के लिए सुनवाई नहीं हो सकी थी वहाँ पर स्टेट काउंसिल के रिक्वेस्ट करने पर। फिर देखेंगे उसके बाद से कोई डेट ही नहीं लगी, फिर सीधे सीधे यहाँ पर 25 नवंबर 2024 की डेट लगी है, यानी कि कुल मिलाकर के मामले पर सुनवाई नहीं हो पा रही है। देखिए इसमें जो भी 10 सिस्टर हैं, आप लोग मुख्यमंत्री जी से जाकर के मिल लीजिए जनता दरबार दरबार में, अगर आप सभी को वहीं से जो भी आपका समाधान निकलना होगा निकलेगा। अगर विभाग से आप सभी की बात नहीं बन पा रही या फिर कोर्ट में जो भी मैटर है अभी तक चूँकि सुनवाई नहीं हो पा रही है, मैटर कब तक फाइनल होगा आखिर। ये जो लास्ट सुनवाई हुई थी उसका कोर्ट ऑर्डर है, बाकी इसमें और कोई इंस्ट्रक्शन देखने को नहीं मिला है या कोई डॉक्यूमेंट्स वगैरह आदि कुछ भी चीज़ें या कोई भी जवाब आदि को लेकर के। तो इसमें जितने भी सिस्टर हैं होल्ड वाले, आप लोग जनता दरबार में जाकर के मुख्यमंत्री जी से प्रत्यक्ष मिल करके उनको अपनी समस्या बताने का प्रयास करिए और कोशिश आप सब ये करिए कि किसी जनप्रतिनिधि के माध्यम से आप लोग मुख्यमंत्री जी से मिलिए, ताकि थोड़ा सा समय दे करके अपनी पूरी बात उनको बता सकें आप और तुरंत आप सभी को वहाँ पर कार्रवाई हेतु निर्देश मिल सके मुख्यमंत्री जी की तरफ से। कोई पुराना, मतलब आज का मैटर नहीं, कितना पुराना मैटर हो चुका है। फरवरी 2023 में वो रिट दाखिल हुई थी और उसके बाद आप देखेंगे कि मई जून तक, तब से लेकर के अभी तक सीटें होल्ड पड़ी हैं।
इसके आगे देखिए आप सभी 2800 ग्रेड पे वाले मामले में कल हाई कोर्ट डिवीजन बेंच में सुनवाई होनी है लखनऊ पीठ में। एडिशनल में सीरियल नंबर फ्रेश के मामले 18, मतलब कुल मिलाकर के बाईस तेईसवें नंबर पे है केस। अगर एक दो कोई, कोई केस अगर और सुना जाना होगा, टाइम वगैरह फिक्स होंगे, तो कुल मिलाकर के सवा ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे तक, या बहुत अगर डिले हुआ, लेट हुआ, विलम्ब हुआ तो बारह बजे तक अधिकतम सुनवाई हो जाएगी। 303 नंबर पे एडिशनल में है। ये स्पेशल अपील है सरकार वाली, जो कि पाँच जुलाई दो हज़ार चार जुलाई दो हज़ार तेईस वाले कोर्ट ऑर्डर को उन्होंने चैलेंज कर रखा है। चार जुलाई या फिर पाँच चार जुलाई को ही आया था पिछले साल कोर्ट ऑर्डर कमलदीप निराला जी वाले में सिंगल बेंच से, और उस आदेश के अनुपालन न करने की वजह से अवमानना याचिका भी है जिसकी डेट लगी है अक्टूबर में, लेकिन उसके पहले पहले अभी एसएलपी पर सुनवाई हो रही है और यहाँ पर मजबूत पैरवी की आवश्यकता कल फिर से रहेगी। और हम, हमारी भी ईश्वर से प्रार्थना है, आप सभी भी अपने अपने इष्ट देव से प्रार्थना करेंगे कि आप लोगों की जीत हो और सब कुछ ठीक रहा तो आप सभी को इसी वर्ष से अट्ठाईस सौ ग्रेड पे को लेकर के सहमति बन सकती है, माननीय न्यायालय से आदेश आ सकता है। इसमें कुल मिलाकर के देखिए मामला एरियर्स का है, बाकी और कोई भी मामला नहीं है। ग्रेड पे बढ़ाना, फिर प्रमोशन होने पर जो प्रमोटेड पद होते हैं उनका ग्रेड पे बढ़ाना, ये सारी चीज़ें सरकार करते आए हैं और अभी कई पदों के लिए आगे भी आप सभी को चीज़ें देखने को मिलेंगी। और आप लोगों को तो पहले से मिल रहा था, जितने भी स्वास्थ्य कार्यकर्ता हैं प्रदेश के अंदर पुराने नए जो भी 2011 के पहले के नियुक्त हैं, तो फिर अब आप लोगों को भी मिलना ही चाहिए। जिनको नहीं मिला है उनको ज्वाइनिंग डेट से एरियर से देने वाली बात है सिर्फ। अब उसमें जितने भी देखिए याचिकाकर्ता हैं सिर्फ उन्हीं के लिए आदेश होता है या फिर सभी के लिए एरियर्स को लेकर के। बाकी अट्ठाईस सौ ग्रेड पे तो सभी के लिए होगा, चाहे पुराने स्वास्थ्यकर्ता हो, चाहे नए स्वास्थ्य कार्यकर्ता हो, चाहे नई भर्ती आए, सभी के लिए लागू होगा जब भी होगा। तो कल हाई कोर्ट में सुनवाई की जो भी जैसी भी अपडेट होगी, अगर लाइव अगर पॉसिबल होगा तो लाइव भी आ जाएंगे उस टाइम पे। बाकी जो भी जैसी भी जानकारी होगी आप सभी को तुरंत अपडेट देने का प्रयास करेंगे। धन्यवाद।